सब्सक्राइब कीजिए हिंदी क्लब को दबाईए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले शेयर करें अपनी दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाब उठा सकें ये सब बिलकुल फ्री है हिंदी क्लब में फिर से आपका एक पर स्वागत है मैं हूँ राज और आप देख रहे हैं हिंदी क्लब ये न्यूज थोड़ा सा पुराना हो चुका है क्योंकि मुझे ये ख़बर दो पहर में मिल गए थी कि टीटी बीसे बी अडरेट जीमल डॉट कॉम द्वारा आपको टॉट है तो कर देजे मेल और आपको मिल जाएगा उसका जवाब देखेए किसी का ये मेल सजाय तुम को दिखा रहा ऊगिए करके तेक विद्सप्रेशं यहां आइम के बाद अपना आप नाम लिख लेंगे उनका नाम था मैनने मिटा दिया थाकि सबको नहीं पता जले I had been appeared in beta exam in math and science stream it's it's held on 13 July 2017 okay my role number is itna date of birth ये booklet number ये series number ये okay there are 10 questions which given wrong answer by board whose you should give me 10 marks और उन्होंने demand भी किये 10 marks की and one question also wrong I am sending you all question answer with proof please consider this क्या बात है उन्होंने कहा है कि आप इसको 10 marks मुझे दे दीजिए और एक question और भी है जो wrong है यानि गलत है और सब को इकठा करके भीज रहे हैं और कहा रहे हैं को इसको consider कीजिए चले उन्होंने पहला question उठाया है ये है आपका question number 19 series B का सल्मा एक प्रारंबिक बिद्धाले में सिक्षिका है उन्हें बच्चों को सीखाना बहुत अच्छा लगता है सिक्षक के लिए तरह तरह के संसादनों का कच्छा में रोचक परियों करती है सल्मा डैस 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 अभी प्रेरित है मैं आपको ये भी बता दू कि जो कोस्षन ऐसा मत किए चरहता को कर दिजीगा निर्व आपको लगता है ये कुष्षन की बात हो अगर आपको लगता है ये उप्सन जो चिक करके बेंश कर देद हैं इन्हों ने रखा है कि सथर यह आंत्रिक रूप से अभी प्रिदित है इसका मतलब बोड ने इसका भी ऑनशर दिया है लेकिन जब वो सिख्षड के लिए तरह-तर के संसाधन का परियोग करती है तो उसका उत्तर सक्री रूप से होगा यहां वो आंतरिक रूप से होते हुए होते हुए कच्छा को सक्री संसाधनों का परियोग करती है अधर सलमा सक्री रूप से अभवे प्रेदित है इनका next question देखते हैं यह question number 11 है series B का इसको देखते हैं हम लोग इसमें इन्होंने क्या लिखा है निमलिखित में कौन सा विकल गार्डन द्वारा प्रतिपादित बहु बुद्धी सिधान्त में सामिल है अस्तानिक बुद्धी है संगेतिक बुद्धी है अस्तित वादी बुद्धी है और जो language है अगर आप वही answer लिखते हैं तो language थोड़ा सा change कर देना चाहिए क्योंकि अगर ये वीडियो देख रहा हूँ बहु हूँ copy आप कर लेंगे तो फायदा नहीं होगा तो इसमें answer उन्होंने लिखा है सब इस question का उत्तर मैं option D D ही दे रही थी यानि board का answer क्या है तो D है 123 लेकिन आपके दोरा spelling mistake के कारण मैंने option B take की क्योंकि आपके इस गलती के कारण मैं नहीं समझ पाई कि ये केवल आपके printing mistake है मैंने समझा इसे जान बुझ कर इसे दिया गया था कि जल्दी बाजी है पर चार्टी गलती करें किरपिया करके इसका marks मुझे दिया जाए यानि लगता है क्वालिफाई होने के विचार में है इसको भी इन्होंने उठा लिया है सायद लगता है कुछ ज्यादा ही लचा है तो इसमें इन्होंने उठाया क्वेश्चन नमबर टुवेल बैस रस भी है निम्न में कौन प्रात्मिक पूनर बलन का उधारन है यह मतलब हिंदी कलब का नहीं है यह किसी का है लेकिन आप लो इसमें भेज दिया साथ में मुझे भेजा है तो मैं आपको दिखा दे रहा हूं उन्होंने यह भी बताया कि सर रिप्लाई आ रहा है और इसमें है इसमें उन्होंने लिखा है सर प्रशन को रॉंग के सूची में डाला जाए क्योंकि किसी भी बच्चे को पढ़ाने के प्रशन को हल गिल्सरीं तो यहां इन्होंने लिखा है according to Bihar text book option C is right answer option C is right answer and also I am sending below screenshot of this book you can also watch in Bihar text book on page number 47 47 जानी इन्होंने लिखा 47 page number पे देखे है option C option C correct so please give me one marks for this question क्या बात है इसके लिए उन्होंने मार्स मांगा है तो यह हो गया आपका question इन्होंने थट लगाया है निम्न में कौन से पदार्थ जल के अलावा भी घोलक है तो इसमें देखे इसमें दो चीज़ा है तारफीन का तेल किरोसीन तेल तो इसके कारण उन्होंने दो मारा था यहां अलकत्रा भी है को यहां खोलक लगाया है यहां किरोसीन का तेल लिखके लगाया है किरुसिन का तेल को साप करते हैं किरुसिन के तेल आपके हाथ में लगे अलकत्रा को क्या करता है गोलक के रुप में ये कारे करता है जिसके कारण किरुसिन का तेल आपका गोलक है इसी कारण इनो ने इसको टिक किया था इसमें तारफिन का तेल था इसका मतलब उनको पता चल में कौन सा कतन सही है घर भासा के एक निशित लीपी होती है जस्में उसे लिखा जाता है तो इस सर इस प्षण का उतर ए होगा मैं बुक का स्क्रिन्सोर्ट भेज रही हूँ आप सम्माने रुप से भी पूछें सम्माने रुप से अगर पूछते हैं तो हिंदी भासा के वो होगा आपका देवनागरी, को देवनागरी ही कहा जाएगा, ना कि रोमन या कोई और, अर्था सभी भासा की एक निश्चित लिपी होती है, जोसमें उसे लिखा जाता है, इसके अवज में उन्होंने स्क्रिन्शोट क्या भेजा, वो भी मैं देख लेता हूँ, बोली और भासा में अंतर, इसकी एक लिपी अवस्य होती है, अगर वो भासा है, तो उसकी एक निश्चित लिपी होती है, इससे भी है, और मैं देखता हूँ, इन्होंने क्या भेजा है, परतिक भासा की एक लिपी होती है, हिंदी की लिपी देवनागरी के नाम से जानी जाती है, य अरे इसे चीज वहांते है नेपाली बहुत सारे है यहां सकते हैं अगर यह तो पूरा सही होना चीज yağते है अब यह आज है लिखित कहानी इद्गाह से ली गई इसके बारे में निमलिकित बिकल्पों में से कौन सा सही है अमीना और हमीद के परिस्पा लगाव की कहानी है सर इस प्रस्ण का उतर यह होगा लेकिन आपकी तरह से बेवज़ा इसे गल गलत किया गया है क्या बात है इन्होंने तो एंसर जवर्दस दिया है बेवज़ा बिना किसी काम का आपने इसे गलत कंसीडर कर दिया है है नेक्स्ट कोशन में चलते हैं एक सो बीस बाई वन फिफ्टी सिर्श बी का है इतना जब्त इससे कैसे हुआ इस सब इस वाक्त में जब्त का अर्थ है सब्र इस स्ट्रेशन का उतर यह hoगा मैं प्रुफ में मैं स्कृंसौर्ट भीज रही ह Cons apt भेज रही हूं ने प्रुफ में तो बिजा जब दबाया हुआ यानि उन्होंने इसे सब्रके रूप में दिखाया है इनका इंग्लिज से सब्दित है It's no use To talk Talking लगाया है और उसमें B में मारा इन्होंने He did not agree With With के जगे इन्होंने To लगाया है To लगाया कि इसको सही किया है इनका कहना है 96 By 126 और यहां हम लोग आगे बढ़ते हैं इसके बात है उन्होंने तो पुरा डिस्क्रिप्टिव ही कर दिया और यह रहा विथ यहां पे विथ उन्होंने फिल किया है और इसके बाद उन्हों खत्म हो गया प्लिज्व हैल्प मिं थैंक्स लिए यह उन्होंने यह कर दिया है तो यह वीडियो यहां खत्म होजाएं और यह वीडियो नीश्य थी आच्छा लागा इस पर mail कर दीजिए, खोदी आपका answer आपको reply में मिलेगा, thanks for watching this video, अगर कुछ बच चाहता है, तो मुझे mail कर दीजिए, mail किस पर कीजिएगा, ये भी पूछने वाली बात है, sorry, mail आप नहीं करें, आप comment कर दे में पढ़ लूँगा, thanks for watching this video, bye bye.